सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जो है फ्लिपकार्ट यूज़ करते हैं और आपको जो है फ्लिपकार्ट में समथिंग वेंट रॉन्ग का जो एरर है वो आता है जब भी आप जो है अपने फ्लिपकार्ट को यूज़ करते हैं और आप परेशान हो चुके हैं, ये जो एरर है आपको क्यों आता है और इसको सॉल्व कैसे करना है आपको नहीं पता है, तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं इस प्रॉब्लम का छुटकारा आप कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना अगर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे और जान लेते हैं इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना होगा। देख सकते हैं समथिंग वेंट रॉन्ग का एरर है। यहाँ पर मैंने होम पेज पर क्लिक करा तो ये एरर आ चुका है। कैटेगरी पर जाता हूँ तो भी मुझे ये एरर देखने को मिलता है। नोटिफिकेशन पर गया तो भी और अकाउंट पर तो भी और कार्ट में गया तो, तो भी सेम एरर आपको देखने को मिल रहा है। अब मैं फिर से होम पर क्लिक करता हूँ, देख सकते हैं सिर्फ आपको यही एरर देखने को मिलेगा बार बार। अगर आप परेशान हो चुके हैं इस एरर से तो आपको कैसे दूर करना मैं आपको बता देता हूँ। लाइव आपको दिखाने वाला हूँ इस एरर को दूर करने करके। तो आपको करना क्या है, सबसे पहला काम आपको अपने एयरप्लेन मोड जो होता है आपके मोबाइल में उसको अनेबल करना होगा, क्योंकि कई बार ये एरर जो आता है नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से आता है। अ, सबसे पहले एयरप्लेन मोड जो है उसको अनेबल करिए। देख सकते हैं ऊपर से मेरे नेट, नेटवर्क्स चले गए हैं। अगर मेरे मोबाइल डाटा की वजह से या नेटवर्क की वजह से प्रॉब्लम आ रही होगी, इंटरनेट की वजह से, तो यहाँ से एयरप्लेन मोड ऑन करने के बाद मेरे जो नेटवर्क्स हैं वो यहाँ पर रिफ्रेश होकर आएंगे। इसको बंद कर देते हैं। देख सकते हैं जो मेरे नेटवर्क्स हैं वो टावर्स हैं वो रिफ्रेश होकर आए हैं। अगर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो यहाँ से सॉल्व हो जाएगी और आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला काम तो आपको यही कर लेना होगा गाइज। एंड सेकेंड काम आपको क्या करना है, अगर इस काम से भी आपका काम नहीं बनता है तो सेटिंग में आइएगा, स्क्रॉल करिएगा, ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिएगा। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में अपना फ्लिपकार्ट सर्च करना है। फ्लिपकार्ट आ चुका है। अब यहाँ पर सबसे नीचे आप देख सकते हैं फोर स्टॉप का ऑप्शन अनइंस्टॉल के साइड में, तो सबसे पहले आप फोर स्टॉप करिएगा। Then उसके बाद फोर स्टॉप करने के बाद आप स्टोरेज पर क्लिक कर लीजिएगा। Then उसके बाद यहाँ से क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, क्लियर ऑल डेटा और क्लियर कैच। सिर्फ आपको क्लियर कैच करना होगा गाइस, याद रखिए सिर्फ क्लियर कैच करना है। Then उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। आपको यहाँ पर क्लियर डेटा नहीं करना है, क्योंकि अगर आपने लॉगिन कर रखा होगा तो प्रॉब्लम आपकी यहाँ से लॉग आउट हो जाओगे और आप फिर से लॉगिन करना पड़ेगा, तो क्लियर डेटा मत करिएगा।
देन उसके बाद आपको सेटिंग में फिर से आ जाना है अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। तो यहाँ पर सेटिंग में आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग देखने को मिल रही है, इस पर आ जाइएगा। देन उसके बाद यहाँ पर डेट एंड टाइम का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, डेट एंड टाइम पर आइएगा। अब यहाँ पर आपको डेट एंड टाइम अपना सही करना होगा। आपका डेट एंड टाइम गलत होगा तो यहाँ पर सही कर लीजिएगा। यहाँ पर सेट टाइम ऑटोमेटिकली है, आपके मोबाइल में भी होगा, तो ऑटोमेटिकली जो डेट एंड टाइम है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा, अनेबल कर लीजिएगा। जो भी आपका डेट एंड टाइम ख़राब है वहाँ पर जो है सेट ऑटोमेटिकली क्लिक ऑटोमेटिकली क्लिक करने पर आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी ऑटोमेटिक। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे ही आपने डेट एंड टाइम सही किया तो आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं फ्लिपकार्ट को ओपन करके। आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही मैंने डेट एंड टाइम को सही करा, ये सभी कोई ये सभी प्रोसेस करे, जितनी भी आपको सॉल्यूशंस बताए हैं सभी करे, तो उसके बाद यहाँ पर प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुकी है। तो ये कुछ काम था आपको कर लेने होंगे, आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.